Hello everyone, A one Rasoi में वर्तिका एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती है। वैसे आपने नोटिस करी होगी एक चीज़ कि एक नदी अगर वो कंटिन्यू बहती रहती है तो वो एक रॉक को काट देती है, यानी बड़े से बड़ा पत्थर हो, चाहे बड़े से बड़ी कोई भी पहाड़ हो, कितनी भी बड़ी रॉक हो, वो तक कट जाती है। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ये नहीं कि वो पानी है तो वो उस चीज़ को काट देगा, इसलिए होता है क्योंकि उसमें वो कंटिन्यूटी होती है, वो उस चीज़ को लगातार करती रहती है। भले ही उसकी स्पीड कभी स्लो हो जाती होगी, कभी उसकी स्पीड फास्ट हो जाती होगी, कभी उसका फ्लो कैसा रहता होगा, लेकिन मैं यही चीज़ें हमारी लाइफ पे भी लागू होती है। हम चाहे कोई भी चीज़ कर रहे हों, कोई भी काम, लेकिन हम उसको अगर कंटिन्यूटी से करते रहते हैं, कभी कभी लाइफ में ऐसा आता है कि हमारी स्पीड काम को लेके थोड़ी स्लो हो जाती है, कभी एकदम से फास्ट हो जाती है। तो ये चीज़ें कभी लाइफ में अगर हो भी रही हो तो आप ये मत सोचिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, ये पार्ट ऑफ लाइफ है। लेकिन आप अपनी चीज़ों को छोड़िए मत, आप उन्हें ग्रेजुअली ही सही, आप उन्हें करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए। एक दिन पता है क्या होगा, धीरे धीरे ही सही मंजिल आपके सामने होगी, कुछ दिन आपको कितना अच्छा लगेगा। किचन पे सेम चीज़ होती है। जब भी हम खाना बनाना शुरू करते हैं अपनी लाइफ में पहली बार, कभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, इवन एक रोटी तक जल जाती है, इवन आटा भी पानी हो जाता है। और ऐसा एक बार नहीं होता है, बहुत बार हो जाता है। कभी सब्जी में नमक आदत सी हो जाती है, मेरे संग तो नमक हमेशा ही तेज़ हो जाता है ना, ऐसा हम लोग बोलते हैं। लेकिन लेकिन कंटिन्यूटी से धीरे धीरे सीख से समझ के हम उस चीज़ को छोड़े नहीं, बल्कि और अच्छे से करते रहे। भले ही आप अपने काम को कम करिए, लेकिन अगर आप कंटिन्यू से करती जा रही हैं, डेली कर रही हैं, तो पता है परफेक्शन आपके हाथ में होगा। और एक वो दिन होगा जिस दिन डाइनिंग पे सब लोग होंगे, आपके चेहरे पे बड़ी सी स्माइल होगी और सब लोग उस चीज़ की तारीफ़ कर रहे होंगे। तो बस ऐसी ही तारीफ़ आपकी ज़िंदगी में चलती रहे, इसीलिए तो आता है आप ही का अपना A1 रसोई। आज है हमारे साथ मिसेस सुनीता दिनानी जी, welcome करेंगे सुनीता जी का। सुनीता जी, A1 रसोई में स्वागत है आपका।
Thank you Vartika, मैं ठीक हूँ, एकदम बढ़िया।
कैसी हैं आप? आज हम आपसे क्या सीख रहे हैं?
जैसे कि आपने बोला कि किसी भी बात को हम कंटिन्यू करते रहेंगे तो उसमें हमें ज़रूर महारत हासिल होगी।
हम्म जी।
कहा भी गया है, practice makes the man perfect.
जी।
बस उसमें थोड़ी लगन और जोड़ दीजिए। खाली आप प्रैक्टिस करते गए अनमने मन से तो आपको कभी भी मुकम्मल नहीं मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपका उसमें थोड़ा लगन भी ज़रूरी है।
जी।
तो इसी में मैंने भी थोड़ी कोशिश की है, मैंने भी थोड़ी लगन से इसको सिखाने की कोशिश करी और मैं सोचती हूँ व्यूवर्स भी बड़ी लगन से सीखेंगे।
अच्छा।
तो क्यों ना आज हम भी बना लें वर्मिसली पुलाव।
हम्म वर्मीसिली पुलाव। तो वर्मीसिली तो रेडीमेड आती है सुनीता जी, तो ये तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि जब कभी हल्का इंस्टेंट सा कुछ बनाना हो और इसमें भरपूर सब्जियां भी हम डाल सकते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ठीक है, हम शुरू करने जा रहे हैं, आप सीखते रहिए लगन के साथ।
इसके लिए हम जो वर्मीसिली यूज़ करेंगे वो है मोटी वाली वर्मीसिली। जैसे कि आप देख रहे हैं वर्मीसिली दो तरह की आती है, एक काफ़ी बारीक होती है, पतली होती है, और ये होती है मोटी।
अच्छा, हाँ जी जी, अच्छा
इसमें जो पुलाव बनेगा काफ़ी खिला खिला बनेगा।
ठीक है।
साथ ही ये थोड़ी रोस्ट की हुई है, मोटी वाली लेनी है।
तो हमें मोटी वाली लेनी है,
ये आजकल रेडीमेड ही रोस्ट की हुई आती है, बाज़ार में आपको रोस्टेड मिल जाएंगी।
वही लेनी है।
इनकेस अगर आपको रोस्टेड नहीं मिलती हैं तो आप जो प्लेन वाली वो ले आइए घर पे, बिना कुछ घी तेल डाले कढ़ाई में उसको स्लो फ्लेम पे अच्छे से सेके जब तक कि ऐसा सुनहरी कलर आ जाए।
अच्छा ठीक है
तो इस तरह से ये वाली वर्मीसिली हमको यूज़ करनी है।
ठीक है।
बढ़ते हैं आगे।
हम्म,
ये हीटिंग हमने स्टार्ट कर दी, पैन हमारा आ चुका है। इसमें हम डालेंगे दो छोटे चम्मच तेल, ये एक और ये दो। जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा जीरा। ये डाल दिया हमने इसमें जीरा।
तकरीबन आधा चम्मच जीरा लिया है।
जी बिल्कुल। जैसे ही हमारा जीरा क्रैकल होता है हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज।
ठीक है
ये आ गया बारीक कटा हुआ प्याज, तकरीबन दो छोटे चम्मच। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई अदरक, जो कि है आधे इंच का छोटा टुकड़ा।
ठीक है।
एक बार हम इसे हिला लेंगे। अब एक एक करके हम इसमें सारी सब्जियां मिलाएंगे। सब्जियों में सबसे पहले मैं ले रही हूँ बारीक कटी हुई गाजर,
हम्म
साथ ही ये मटर, ये हरी शिमला मिर्च, ये लाल शिमला मिर्च और ये कुछ हरी मिर्च,
हम्म, ओके।
और ये हम ले रहे हैं पीले रंग की शिमला मिर्च, और ये कुछ लाल।
हम्म,
साथ ही हम ले रहे हैं थोड़ी सी ब्रोकली।
ठीक है सुनीता जी।
इन सबको डाल के हम एक दो मिनट के लिए चलाएंगे। इसमें आप चाहे तो टोफू, पनीर, कॉर्न, काफ़ी कुछ मशरूम, काफ़ी कुछ डाल सकते हैं।
हम्म, मतलब तो मतलब सुना जितनी भी वेजिटेबल्स हैं, जैसे कि बीन्स भी आ रही हैं, जैसे हमने ब्रोकली ली है, फूल गोभी घर में है, पत्ता गोभी है, तो इस तरीके की जो भी चीज़ें लाइकिंग की हैं वो हम ले सकते हैं।
हम्म हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल,
यानी कि इसके अंदर ये चीज़ है कि आपको जो सब्जियां अच्छी लगती हैं, इवन आप चाहो आलू आपको पसंद है तो बारीक बारीक करके आप आलू भी इसमें ऐड कर सकते हैं इसी वक्त। तो बहुत सारी सब्जियों के साथ आप इसको बना सकते हैं और बच्चों को जो अच्छा लगता है उसकी क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा बढ़ा भी सकते हैं। तो चलिए, तो सब्जियां यहाँ पे हल्की हल्की सी ऑयल के अंदर हल्का हल्का स्टर फ्राई होती जा रही है और अब देखते हैं आगे क्या करना है।
एग्जैक्टली जी। सब्जियां हमारी सोटे हो रही हैं। साथ के साथ हम कर देंगे इसकी सीजनिंग।
ओके
सीजनिंग में हम लेंगे सॉल्ट as usual according to taste, लाल मिर्च एज पर टेस्ट, और थोड़ी सी लेंगे हम ये हल्दी फॉर ए कलर।
ठीक है। हम्म, ओके।
इन सबको हम एक बार फिर मिक्स कर लेंगे। अब इसी के साथ हम डालेंगे हमारी सिकी हुई वर्मिसली, जो कि मैंने लिए तकरीबन आधा बॉल।
ठीक है,
एक बार इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बिल्कुल।
अब हम इसमें मिला देंगे पानी।
तो ये साथ में कुक होती रहेगी।
जी बिल्कुल, सब्जियां भी हमारी गलती रहेंगी और वर्मिसली भी गलती रहेगी।
ठीक है,
ये हमने पानी डाल दिया, इनको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ठीक है। तो इसमें जो पानी लेना है वो हमें जैसे हम चावल के नाप से लेते हैं वैसे।
इस पे लगा देंगे लिड। बिल्कुल बिल्कुल, देखो ये वर्मिसली पूरी डूब चुकी है।
ठीक है,
पानी की जो लेवल है इससे ऊपर होनी चाहिए और हीट हमारी मीडियम रहनी चाहिए, no too high no too low.
ठीक है, Okay.
ठीक है, अब इसको लगा देंगे हम लिड।
तो सुंदर जी ने पानी की नाप जो आपको बताई है वो ऐसी बताई है कि जैसे हम चावल बनाते हैं तो आप मेजर कर लीजिए, जैसे एक बोल आप सिवैयाँ ले रहे हैं तो उसका जस्ट डबल यानी कि दो बोल आपको पानी लेना है, क्योंकि इसमें पानी हमें निकालना नहीं होता। स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे जो सब्जियां हैं वो भी वर्मिसली के साथ कुक होती जाएंगी। तो आप इन्हें इसी तरह से कुक करते रहिए और ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। कभी कभी पता है हमें जैसे जो डिनर टाइम होता है, शाम का वक्त होता है, हमें समझ नहीं आता है हम क्या बनाएं, और वर्मिसली ऐसी चीज़ है कि आप उसको ला के स्टोर कर सकते हैं, ख़राब भी नहीं होती है और रोस्टेड होती है तो बिल्कुल ही ख़राब नहीं होती है। तो आप उसको आराम से इंटैक्ट रखिए। घर में जो भी सब्जियां हैं आप आराम से उनको भरपूर यूज़ करिए और इसके साथ आप चाहो तो गर्मा गर्म कढ़ी बना सकते हो, बहुत अच्छी लगेगी। कोई अच्छा हेल्दी सूप है आप वो बना सकते हैं और ये वरना वरना ग्रीन चटनी के साथ और चटपटा बनाओगे तो ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो बहुत सारे ऑप्शंस के साथ आप इसको तैयार कर सकते हैं। जब तक ये बन रही है हम यहाँ पे आपको झट से एक रॉक पुडिंग बनाना सिखा देते हैं।
रॉक पुडिंग के लिए मैंने लिया पहले चॉकलेट केक, उसको मैंने क्रम्बल कर लिया है, जो कि हाँ जिसमें हमें सर्व करना हो उसी सर्विंग डिश में हमें इस चॉकलेट केक को क्रम्बल करके रख देना है।
हम्म और उसको अरेंज कर दिया। ठीक है।
फर्स्ट लेयर जो है हमारी चॉकलेट केक की है, इसके ऊपर हम डालेंगे ये शुगर सिरप।
हम्म यानी कि चीनी का पानी है जस्ट ये।
जी, इसकी जगह आप फ्रूट जूस भी डाल सकते हैं या केन वाले फ्रूट्स आते हैं उनका जूस भी डाल सकते हैं, उनका सिरप भी डाल सकते हैं।
अच्छा।
ये मैंने इसमें शुगर सिरप डाल दिया। अब हम इसमें एक एक करके फ्रूट्स डालेंगे। फ्रूट्स आपके लाइकिंग के हिसाब से होंगे। इसमें सबसे पहले मैं ले रही हूँ apple, strawberry,
हम्म
kiwi, banana, साथ ही हम डालें इसमें ऑरेंज सेगमेंट।
तो सुनीता जी, फ्रूट्स तो हम जो भी अच्छे लगते हैं वो ही ले सकते हैं।
हाँ, ये कुछ अंगूर हैं हरे वाले, आप चाहे तो काले अंगूर भी डाल सकते हैं। इस तरह इस तरह से हमने सारे ये फ्रूट्स डाल दिए इसमें।
ठीक है। तो सुनीता जी, जैसे जो भी लाइकिंग है, आपने इसमें कीवी भी लिया है, ऑरेंजेस है, एप्पल है। एप्पल बनाना तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है जो हमेशा अच्छा लगता है।
बिल्कुल, हम्म,
साथ में आपने स्ट्रॉबेरीज इसमें ऐड करी है। तो फ्रूट्स ये है कि जो भी हमें पसंद है हम वही ले सकते हैं।
बिल्कुल ले सकते हैं जी।
देखिए इसमें एक ऑप्शन है कि फ्रूट्स आपको जो अच्छे लगते हैं वो ले सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बहुत सारे फ्रूट्स होने चाहिए। अगर आपके पास सिर्फ एप्पल और बनाना है तो आप सिर्फ उससे भी बना सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे चॉकलेट केक लगाया, उससे क्या है बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से पूरी एक जो लेयर है, चॉकलेट केक बाज़ार में बना बनाया आता है, वरना हमने आपको कई बार बनाना भी सिखाया है। आप आराम से घर में बना के उसको एकदम क्रम्बल करके एक पूरी लेयर उसकी आप सेट कर दीजिए, शुगर सिरप डाल दीजिए, ऊपर ऊपर की जो लेयर है वो हमारी पूरी फ्रूट्स की होनी चाहिए। तो इतना तो हमने सीख लिया है, आगे और सीख लेते हैं।
फ्रूट्स हम अरेंज कर चुके हैं।
जी
इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़े ड्राई नट्स।
ठीक है।
इसमें आगे कुछ बादाम,
हम्म,
ये कुछ पिस्ता कतरन,
ठीक है।
साथ ही ये काजू टुकड़ी
और ड्राई नट्स ऑप्शनल है।
जी। इसी का थोड़ा क्रंच आएगा, जैसे कि हम बोल रहे हैं रॉक पुडिंग, तो उसमें सब तरह का क्रंच आएगा।
ओके, अच्छा,
साथ ही हम इसमें थोड़े से जेम्स भी डाल देंगे। अब इसे बिल्कुल, अब इसके ऊपर हम पूरा कस्टर्ड डाल देंगे।
तो एक रॉक वाला फील आएगा। ओके
ये तैयार कस्टर्ड है जिसको कि हमने ठंडा कर दिया है
ठीक है। इस तरह से लेयर आ गई है पूरी।
जी। ये हमारा कस्टर्ड आ गया।
ओके, तो ये कस्टर्ड रॉक पुडिंग हमारी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है।
बस अभी थोड़ी गार्निशिंग बाकी है।
अच्छा
इस पर हम लगाएंगे ये व्हिप्ड क्रीम
ठीक है सुनीता जी, और इसकी प्रेजेंटेशन के साथ ही धीरे धीरे कितनी सुंदर होती जा रही है।
जी। अब इस पर एक बार फिर हम ये जेम्स लगा देंगे।
ठीक है। तो सुनीता जी, ये आपने क्या तैयार किया है?
ये हमने बनाया है caramel basket.
Wow, very nice.
Thank you so much.
तो सुनीता जी, जैसे चीनी को अपन कैरेमलाइज कर लेते हैं, उससे ये आपने इसको तैयार किया है, तो इसमें तो हम बहुत सारे वेरिएशन कर सकते हैं और भी।
बिल्कुल जी,
चलिए ठीक है सुनीता जी, तो इसको अब गार्निश करते हैं इसके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वर्तिका, फाइनल गार्निशिंग हम इस कैरेमल बास्केट से कर लेते हैं। ये इस पुडिंग के ऊपर अरेंज कर लेंगे और इसमें एक बार फिर हम व्हिप्ड क्रीम अरेंज करेंगे।
ठीक है।
इस पे हम थोड़ी पिस्ता कतरन डालेंगे, थोड़ी बादाम कतरन
हम्म
और थोड़े से ये जेम्स लगा देते हैं थोड़ी अच्छी अपीलिंग के लिए
ठीक है, ओके। ठीक है सुनीता जी, कलरफुल जैम से थोड़ा सा कलरफुल हो गया है।
जी। और बाकी जेम्स हम इस बास्केट में डाल देते हैं।
ओके
तो ये हमारी रॉक पुडिंग तैयार हो चुकी है।
ठीक है सुनीता जी, और दिखने में बहुत सुंदर लग रही है।
Thank you so much. तो वर्तिका, ये हमारी वर्मीसली पुलाव भी तैयार है, इसे हम निकाल लेते हैं।
ठीक है सुनीता जी।
इसमें हम थोड़ा लाइम जूस डाल देंगे।
ठीक है।
तो ये हमारी चटपटी सी वर्मीसली और साथ में स्वीट स्वीट पुडिंग।
ठीक है सुनीता जी। तो सुनीता जी, रॉक पुडिंग भी रेडी है हमारी और साथ में वर्मिसेली पुलाव भी लाइए।
हम्म जी जी, ये लीजिए स्वीट स्वीट नमकीन नमकीन।
एक बहुत ही शानदार सी कस्टर्ड रॉक पुडिंग है और साथ में वर्मिसेली पुलाव है जो कि बहुत आसानी से बनाए गए हैं। दोनों ही रेसिपी इजी हैं, दिखने में खूबसूरत है, खाने में बहुत अच्छी है। तो जब भी समय मिले, अब तो गर्मियों का टाइम है, इस तरह से बनाए, और गर्मियों में सब्जियों की प्रॉब्लम रहती है तो वर्मिसेली आराम से स्टोर हो जाएगी। तो अपने घर में इस तरीके की चीज़ें बनाया करें और कुछ खास बातें हैं उनका ध्यान रखें। हम यहाँ पे बनाने जा रहे हैं बहुत ही लाजवाब टोस्ट, जो कि सुनीता जी अपने घर में बनाती रहती है और उनकी फैमिली को इनको बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको कभी डिनर स्किप करने का मन हो और कुछ ऐसा ही खाने की इच्छा हो तो आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। हम आपको सिखाने जा रहे हैं, सुनीता जी भी रेडी हैं।
तो वर्तिका, हम बना रहे हैं टोस्ट।
हम्म
तो जैसे कि आपने बताया मेरे घर में बनता रहता है, सबको पसंद आता है। I hope viewers को भी बहुत अच्छा लगेगा।
जी।
तो वर्तिका, इसमें मैंने एक गोल बनाया है। इस गोल में मैंने दो चम्मच बेसन और दो चम्मच मैदा लिया है और पानी से मैंने इसका ये पतला सा गोल बनाया है।
हम्म जी। ठीक है, ओके,
अभी तक मैंने इसमें कुछ भी नहीं मिलाया है। तो इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा जीरा जो कि कच्चा है, सॉल्ट एज पर टेस्ट, ये लाल मिर्च, ये भी होगी आपके स्वाद के अनुसार।
ठीक है। हम्म हम्म ठीक है। हम्म
इसे हम मिक्स कर लेंगे।
ये हमारे टोस्ट का बैटर तैयार हो गया है। ये इसकी हम बनाएंगे फिलिंग।
ठीक है।
फिलिंग के लिए मैंने पनीर लिया है जिसको कि हमने क्रम्बल कर लिया है।
हम्म। ठीक है।
इसी में हम मिलाएंगे प्रोसेस चीज़, जिसको जी इसको हमने ग्रेट कर लिया है।
ठीक है, इसको हमने ग्रेट कर लिया है। ठीक है।
इसी के साथ हम इसमें मिलाएंगे थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा प्याज,
हम्म। ठीक है, सब चीज़ें चॉप्ड है एकदम।
हाँ ये थोड़े रेड बेल पेपर हैं, ये थोड़े ग्रीन हैं और ये थोड़े ये थोड़े येलो हैं और ये थोड़े ग्रीन हैं, यानी कि तीन कलर के बेल पेपर आ गए।
हम्म। ठीक है।
इसमें हल्का सा हम डालेंगे नमक, क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है, और ये थोड़ी सी लाल मिर्च।
ठीक है। हम्म।
इस
स्टफिंग में भी डाली है, थोड़ा घोल में भी डाली थी।
जी इनको हम मिक्स करके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया।
ठीक है सुनीता जी।
इस फिलिंग को हम एक तरफ रख देते हैं।
तो जैसा कि आपने देखा कि हमने जो बैटर तैयार किया वो जैसे दो चम्मच बेसन है तो दो चम्मच ही मैदा है, नमक, लाल मिर्ची और कच्चा साबुत जीरा इसमें ऐड किया। फिर हमने जो फिलिंग तैयार करी वो हमने करी पनीर की और चीज़ वो उसमें डाली है, और साथ में थोड़ा सा नमक है, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर है वो हमने उसमें ऐड कर दिया है, और कोरिएंडर लिया है हमने फ्रेश एकदम। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। पनीर को आप ग्रेट करके रख लीजिएगा, तो वो एक स्टफिंग का पार्ट रेडी हो गया, एक बैटर तैयार हो गया। तो ये दो चीज़ें हमने क्लियर कर दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अब क्या करना है।
वर्तिका, हीटिंग हमने स्टार्ट कर दी है, पैन हमने रख दी है, पैन में हमने तेल भी डाल दिया है।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
अब ये ब्रेड है, इसको हम इस बैटर में से डिप करेंगे।
अच्छा,
इसका एक साइड ही हमें डिप करना है,
ओके, ठीक है सुनीता जी। तो थोड़ा पतला है ये बैटर, है ना?
हाँ पतला ही चाहिए हमें। इसको थोड़ा डिप करके और इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे।
हम्म।
इसी तरह से इसे भी हम डिप करेंगे, एक साइड से ही करना है
एक साइड से। ओके, ठीक है सुनीता जी। और इसको भी हम दूसरी साइड रख देंगे।
जी। हीट थोड़ी हम कम कर देंगे जिससे कि ये जले नहीं।
हम्म। ठीक है।
बढ़ते हैं हम आगे
तो ये हल्का हल्का शैलो फ्राई होता रहेगा।
जी बिल्कुल। अब इस पे हम लगा देंगे ये शेज़वान सॉस।
ओके, ये एकदम प्लेन साइड है तो इस पे हमने लगा दी है शेजवान सॉस, मार्केट में इजीली अवेलेबल है वैसे ये, और थोड़ी तीखी होती है तो ध्यान से ही इसको यूज़ करें।
हम्म जी, इस तरह से हम इस पे पूरी स्प्रेड कर देंगे।
हम्म।
अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी लगती है तो आप इसमें टमाटो सॉस का कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं।
अच्छा।
अब इसी के साथ हमने जो ये फीलिंग बनाई है वो इस पर डाल देंगे।
हम्म। ठीक है।
ये हमें एक ही स्लाइस पे रखनी है।
अच्छा, तो एक स्लाइस जो नीचे की साइड बैटर है वो तो धीरे धीरे शैलो फ्राई होता जा रहा है, वो बेसन का और मैदे का घोल।
हम्म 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 अब इसके ऊपर हम ये ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे।
ठीक है।
अगर आपके पास पिज़्ज़ा मिक्स है वो भी डाल सकते हैं, मिक्स हर्ब भी डाल सकते हैं।
ओके।
वाह सुनीता जी, और ये कितना सुंदर लग रहा है।
जी।
एक पतली सी लेयर पूरी मैदा की और बेसन की इस पे आई है, तो ये मेरे को लग रहा है फिलिंग भी होता होगा सुनीता जी।
हम्म हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी फीलिंग है। इसके साथ आप सूप ले लीजिए, सैलेड ले लीजिए, तो ये आप में
और आराम से हम डिनर के टाइम पे बना के खाते हैं या लंच के टाइम पे भी खाते हैं, तो कंप्लीट है ये अपने आप में।
खाते हैं, बिल्कुल खा सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। इसे हम थोड़ा प्रेस करते हुए पकाएंगे, थोड़ा फ्लेम स्लो कर देंगे जिससे जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए।
अच्छा।
इसे उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से सेक लेंगे।
हम्म
जैसे कि हमारा भी दोनों तरफ से सिक चुका है तो हम इसे निकाल लेंगे।
जी
ये सैंडविच हमारा तैयार है, इसे हम यहाँ पे सर्व कर देते हैं।
ठीक है,
साथ ही ये थोड़ी फिलिंग है वो भी हम यहाँ रख देते हैं।
बिल्कुल इस फिलिंग को हम रॉ खा सकते हैं सुनीता जी, क्योंकि
बिल्कुल बिल्कुल खा सकते हैं। साथ ही इसमें मैं ये शेज़वान सॉस भी डाल रही हूँ।
ओके ठीक है। तो आपने देखा कि किस तरीके से जो मतलब दिखने में ही इतना टेम्पटिंग लग रहा है, जैसे हमने ऑयल में बनाया है। आपको अगर बटर का टेस्ट है तो आप हल्का हल्का बटर में आप इसको सेक सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमने इसको थोड़ा शैलो फ्राई टाइप से किया है और दूसरी चीज़ है एक चीज़ की इसकी स्टफिंग है वो काफ़ी अच्छी और हैवी है, तो मुझे लगता है कि ये आपके लिए पूरा एक फिलिंग रहेगा। और स्टफिंग में देखिए मिक्स हर्ब का एक अच्छा टेस्ट आता है, पूरी हमने चीज़ ली है, उसमें पनीर लिया है, और जब इसको हमने टर्न किया तो एक पतली सी जो लेयर थी मैदा की और बेसन की वो बहुत अच्छे से इसके ऊपर कोट हो गई और साथ में दिखने में सुंदर एकदम क्रिस्पी। और इस तरह से आप भी अपने घर में बनाएं, कभी आपका मन ऐसा हो रहा हो ना सच्ची में, और गर्मियों में तो बहुत टाइम ऐसा होगा आपके साथ कि खाने का मन नहीं होगा, कुछ लिक्विड चाहिए तो हल्का सा लिक्विड कोल्ड सूप बना सकते हैं, कुछ अच्छा शेक इसके साथ आप बना सकते हैं। तो मेरे ख्याल से ये टोस्ट लाजवाब है, ट्राई करके देखिएगा। और अभी सुनीता जी आप भी मुझे दे दीजिए।
जी बिल्कुल, तो ये हमारा टोस्ट तैयार है कुछ नए वेरिएशन के साथ।
वाओ, it's fantastic, लाजवाब। देख रहे हैं आप इसको आंखों से वैसे फील कर सकते हैं क्योंकि खाने को आंखों से भी खाया जाता है, है ना। इसकी एक एक चीज़ आप देखिए, इसकी स्टफिंग, इसकी जो सिकाई हुई है एकदम प्रॉपर, इसमें एक बेसिक फ्लफ फ्लफ आया है, मतलब बहुत ही अच्छा बना है ये सैंडविच। साथ में इसमें शेजवान सॉस के साथ तैयार है। शेजवान सॉस को आप एज अ डिप साथ में सर्व भी कर सकते हैं।
हम्म सुनीता जी, अल्टीमेट बना है, लाजवाब।
शुक्रिया बहुत बहुत,
सीरियसली आप इसको अपने घर पे ज़रूर से बनाएं और ज़रूर से ट्राई करें और सबको खिलाएं। तो सुनीता जी, एक बहुत ही शानदार लाजवाब टोस्ट हमने सीखा आपसे, साथ में बाकी की दो रेसिपीज़ भी अल्टीमेट बनी। Thank you so much.
my pleasure.
तो ज़िंदगी में कोई भी फील्ड हो, चाहे आप कोई भी काम कर रहे हो, आप प्रोफेशन में हो, चाहे आप घर के काम करती हो, हर चीज़ के परफेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम स्लोली ही सही लेकिन उस दिशा में हम लोग बढ़ते रहें। चाहे धीरे धीरे कुछ भी काम करना है उसको हम करते रहें। तो आप भी ग्रेजुअली ही सही लेकिन आप अपने काम को ब्रेक मत करिए, उसकी कंटिन्यूटी को मत छोड़िए, तो ही आपको रिजल्ट मिलेगा। और सुंदर जी ने कहा कि पूरी लगन के साथ करते रहिए, तो जहाँ लगन होगी, कंटिन्यूटी होगी, तो मंजिल तो आपके सामने ही होगी ना। तो बस आप भी परफेक्ट हो जाएंगी हमारी A1 रसोई के साथ। देखते रहिएगा A1 रसोई और हमें ऐसे ही प्यार करते रहिएगा, हमेशा खुश रहिएगा। Thank you so much.